हेलो फ्रेंड्स मैं प्रमीला आई एंडी चैप में आपका स्वागत करती हूँ फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे नया नास्ता और उसके लिए हमने ये दो बॉयल करके आलू लिया है आलू को ग्रेट कर लिया है जब भी इस नास्ते को आप बनाना फ्रेंड्स तो आलो को grate करके ही लेना इससे क्या है इसकी गुठलिया वगेरा बिल्कुल भी खतम हो जाती है इसकी अंदर हम डालेंगे चार चुटकी हल्दी चार चुटकी हम डाल रहे हैं लाल मिर्च पौडर मिर्च पौडर अपने टेश्ट के अनुसार लेना फ्रेंस कमिया जादा चार चुटकी गरम मसाला तो फ्रेंट देख पार होंगे यह हमने चार चुटकी जीरा लिया है मतलब आधा टेबल इस्पून से भी कम लिया है और धनिया टेश्ट के अनुसार नमक लिये हैं इससे क्या करना है हाथों से ही मिला लेंगे अच्छे से सारे मसाले और आलो को यह हमारा स्टपिंग बनके तयार हो जाएगा इस तरह से मिलाना है इसकी अंदर देख पा रहे होंगे बिल्कुल भी मोश्राइजर नहीं है बिल्कुल सुखा सुखा यह दिख रहा है आलो इस त पराठे भी बना सकते हो फिंट गर्मियों में बिल्कुल भी आपका पराठा तूटेगा फोटेगा नहीं अगर आलो का पराठा इस तरह से आप स्टपिंग बनाओगे तो एक हमने रख लिया कड़ाई चूले पे इसकी अंदर हम डाल देंगे एक गलास पानी पानी को डाल तो फ्रेंट ए हमने लिया है गुथा हुआ आटा ए जो रोटिया हम बनाते हैं वही वाला आटा है जो बच गया है तो हमने इस तरह से एक लोई रोटी वाला उठाया और इसकी अंदर डाल दिया देख पा रहे होंगे हमने एक अच्छे से इस तरह से बना लिया है अब इस इस तरह से आप नया नास्ता बना सकते हो, तो हम देखो यह लिया एक टेबल स्पून और एक टेबल स्पून और डाली है इसके अंदर, अब इससे क्या करेंगे अच्छे से हाथों से बंद कर देंगे, इसी तरह से सभी को एक एक करके भर लेना है फ्रेंट्स, आप देख पा लिया है, कराई के अंदर रख लिया था और गरम कर लिया है फ्रेंट्स, एक एक हम जो भर के गुतिवे आटे का हमने भर के तयार किया है, अब इससे कभर करके इससे हम चार मिनट तक पका लेंगे, गैस का फ्लेम मीडियम रखा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे, चार म मिनट हो गए है, अब इससे हमने खोल लिया है, यह हमारे पक चुके हैं, अब गैस को कर देंगे बंद, एक एक इस तरह से नास्ते को बाहर निकाल लेंगे, तो आप फ्रेंड इस तरह से नास्ता बना के बिना तेल का भी आप खा सकते हो, आज हम सैलो फ्राई करेंगे इस आप चाय के साब भी इसे खा सकते हो, ऐसे भी इसे बना के खा सकते हो, सुबसाम नास्ते में भी ले सकते हो, बच्चों कोई टिपन में भी दे सकते हो, खाने में बहुत ही यह स्वाधिश्ट है फ्रेंड्स, जो लोग कम तेल में खाते हैं इस तरह से बना के खा सकते हैं, कड़ी पत्ते और हरी मिर्श है फ्रेंट्स लाल हो गई है इसे हमने बड़े-बड़े साइज में कट कर लिया है आप छोटी साइज में कट करके भी ले सकते हो इसे क्या करना है तड़कने देना है बिल्कुन थोड़ा सुनहरा होने तक यह हमारा सुनहरा हो गया फ्रिंट देख पा रहे होंगे थोड़ा से इसे हमने mix कर लिया है यह जो हमने नासा बना के तयार किया है अब इसमें डाल के हिलाते डुलाते इसी थोड़ा सा हलका brown होने तक हम पका लेंगे तो फ्रिंट देख पा रहे होंगे बहुत जबज़स्त नास्ता है आप इस तरह से इस नास्ते को बना के enjoy कर सकते हो चाय के साथ और जब भी आपका हलका फिलका खाने के कुछ मन करे इस तरह से आप बना सकते हो तो देख पा रहे होंगे फ्रिंट ये नास्ता भी हमारा खाने में बहुत स्वादिश्ट है अगर ये नास्ते की रेस्वी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को like, subscribe और अपने दोस्तों के साथ share जरूर करना फ्रिंट और अपना साथ support, अपना प्यार हमारे साथ बनाए र अलग रेस्पी आपके साथ share करेंगे, तो फ्रिंट आप देख पा रहे होंगे, आप इस नास्ते को मिंटो में बना के तयार कर सकते हो, जितना ये नास्ता देखने में अच्छा है, उतना ही खाने में है, बनाना भी बहुत आसान है, एक बार हमारे तरह से जरूरी नास्ते को बनाना फ्रिंट्स और कमेंट करके हमें जरूरी बताना ये नास्ते की रेस्पी आपको कैसी लगी, तो फ्रिंट्स बनाना खाना तभी हमें आप कमेंट करके बताना नास्ता हमारा कैसा बना है, तो हम चाकु से कट करके भी आपको दिखा सकते हैं, फ्रिंट्स देख पा सकते हो, खाने में बहुत स्वाधिश्ट है फ्रेंस आप जैसे हमने सेलो फ्राइ किया है आप बिना फ्राइ किये भी खा सकते हो, फिर मिलेंगे नई रेस्पि के साथ बाई बाई